प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस video के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया video पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
हम काफी हफ्तों से संपुष्ट, मतलब एकदम से पुष्ट पारिवारिक जीवन का अध्ययन कर रहे हैं। यहाँ मैं दो चार बातें याद दिला दूँ। नंबर वन, हम लोग मसीही परिवार का अध्ययन कर रहे हैं। परिवार सारी दुनिया में है, मसीही, गैर मसीही, नास्तिक। परमेश्वर ने ही परिवार नाम की इस संस्था की सृष्टि की थी और परिवार का अनुग्रह सिर्फ विश्वासियों के लिए नहीं है। परिवार का अनुग्रह विश्वासी, अविश्वासी, नास्तिक, ईश्वर विरोधी जो भी व्यक्ति हो, वो एक आनंदमय पारिवारिक जीवन का अनुभव ले सकता है। लेकिन एक फर्क है। फर्क यह है कि जब आप कोई जटिल मशीन खरीदते हैं तो हो सकता है कि आप उसको चला लें बिना उसका इंस्ट्रक्शन मैनुअल पढ़े बिना, हो सकता है आप उसको चला लें, लेकिन उस मशीन का अधिकतम उपयोग और सबसे अधिक एफिशिएंट, दक्ष उपयोग जो है उसके लिए जरूरी है कि मशीन इवन हाथ लगाएँ उसके पहले आप उसका इंस्ट्रक्शन मैनुअल जरूर पढ़ लें, क्योंकि जो आपके मन में है और जिस तरह से मशीन चलता है, हो सकता है कि ये दोनों एक समान ना हो। और मनुष्य जीवन में तो एग्जैक्टली ऐसा है। नीति वचन तीसरे अध्याय को जब अपन पढ़ते हैं तब वहाँ तमाम तरह के निर्देश दिए गए हैं, इन निर्देशों को ध्यान से देखें तो इन विषयों पर दुनिया जो कहती है उसका बिल्कुल उल्टा है जो प्रभु का वचन कहता है। जैसे तू अपनी समझ का सहारा ना लेना। दुनिया हमको सिखाती है कि अपनी समझ का सहारा लेना। प्रभु का वचन कहता है कि एक मसीही के लिए अपनी समझ का सहारा लेने के बदले प्रभु के ऊपर अपना जीवन समर्पित करना ज्यादा जरूरी है। तो जो मैनुअल है वो पढ़ने से मशीन की दक्षता बढ़ जाती है या उपयोग करने की दक्षता बढ़ जाती है। उसी तरह से परमेश्वर ने परिवार हर व्यक्ति के लिए रखा है, मसीही, गैर मसीही, नास्तिक, ईश्वर विरोधी सबके लिए। लेकिन एक मसीही विश्वासी पारिवारिक जीवन के बारे में परमेश्वर का वचन जो कहता है उसको सुन के, पढ़ के, अध्ययन करके, समझ कर उसको वैसा का वैसा करने में सक्षम है, एबल है। और इस कारण ये सच है कि दुनिया में पारिवारिक जीवन सॉरी पारिवारिक जीवन हर व्यक्ति के लिए है, लेकिन मसीही व्यक्ति चूंकि उसके पास जीवन के लिए परमेश्वर का वचन, जीवन के बारे में उसे दिशा देने वाली पुस्तक उसके हाथ में है, इसलिए वो इस जीवन को सर्वोत्तम तरीके से अधिकतम दक्षता के साथ बिता सकता है। और इस कारण मैं ये जो सीरीज ले रहा था सम्पुष्ट पारिवारिक जीवन, उसको विस्तार से कहा जाए तो वो होगा संपुष्ट मसीही पारिवारिक जीवन। मैं यहाँ जो बातें कहता हूँ ये मसीहियों, गैर मसीहियों सबके लिए एप्लीकेबल है, लेकिन मसीहियों के लिए कुछ एक्स्ट्रा है। प्रभु का वचन पढ़ना, प्रभु के वचन में जो मार्ग निर्देशन दिया है उसको समझना, प्रभु के वचन में जो प्रिंसिपल्स बताए गए हैं उनको समझना, ये गैर मसीहियों के लिए उपलब्ध नहीं है। इसलिए मैं जो यहाँ पर प्रिंसिपल्स बता रहा हूँ ये सबके लिए लागू होते हैं, लेकिन यहाँ जो बातें बता रहा हूँ और पारिवारिक जीवन को सबसे संपुष्ट तरीके से वे ही लोग बिता सकते हैं जो मसीही हैं, जिन्होंने प्रभु यीशु को मुक्तिदाता के रूप में पहचाना है। ऐसे लोगों को प्रभु पारिवारिक जीवन उसके जितनी उसमें से खुशी मिल सकती है, जितनी शांति मिल सकती है, उस तरह का जीवन बिताने के लिए प्रभु मदद करते हैं। इसीलिए इस विषय पर अध्ययन करते समय हम परमेश्वर के वचन को देखते जाते हैं। पिछले हफ्ते मैंने ये बात याद दिलाई थी कि दुनिया दूसरों के लिए फंदा लगाती है। इस दुनिया में जब से पाप ने प्रवेश किया है, तब से बिना कारण, अकारण मनुष्य मनुष्य का दुश्मन हो गया है और मनुष्य मनुष्य का शोषण करने लगा है। इस दुश्मनी का सर्वोत्तम उदाहरण है काइन और हाबिल, जो पिछले हफ्ते भी मैंने आपको याद दिलाया था। हाबिल का, काइन ने जो परमेश्वर को अर्पित किया, उसका हाबिल से कोई लेना देना नहीं था, लेकिन मुझसे गलती हुई ये मानने के बदले उसने हाबिल की हत्या कर दी और उसके द्वारा अपने मन में सांत्वना पाने की कोशिश की। वहां से लेकर प्रभु के वचन में हम बहुत सारे फंडामेंटल, आधारभूत नियम देखते हैं, मनुष्य के व्यवहार को देखते हैं, जिसमें से एक व्यवहार कल मैंने आपको बताया था, वो है एक मनुष्य दूसरे के लिए फंदा लगाता है, उसको जाल में फंसाने की कोशिश करता है, उसके जीवन को बर्बाद करने की कोशिश करता है। दो तरह से, एक काइन के समान, उसको मार डाला, मुझे संतोष हुआ। दूसरा, उसका शोषण करके मैं उसका आनंद ले रहा। इस तरह से दो प्रकार के फंदे या दो प्रकार के जाल दुनिया बिछाती है। इससे संबंधित भजन 35 का साथ पिछले हफ्ते मैंने आपको बताया था, जिसमें हमने भजन 35 के साथ में हम पढ़ते हैं, उन्होंने मेरे लिए अपना जाल गड्ढे में बिछाया। मैंने पिछले हफ्ते आपको ये बात याद दिलाई थी कि सामान्यतया जाल बिछाते हैं तो गड्ढे वगैरह की जरूरत नहीं पड़ती है, और यदि जानवर इतना बड़ा है कि जाल में आप उसको नहीं ट्रैप कर सकते, और यदि गड्ढा बनाने की जरूरत है तो फिर जाल की जरूरत नहीं है। जाल के साइज का जानवर जाल से सामान्यतया बच नहीं पाता, गड्ढे के साइज का विशाल जानवर जनरली गड्ढे में गिर के वो फिर बच नहीं सकता है। लेकिन दुनिया जब परमेश्वर के बच्चों को फंसाने की कोशिश करती है तो दुनिया ये जानती है कि ये परमेश्वर की संतान है और इसलिए इसको फंसाना आसान नहीं है, इसलिए वे जाल और गड्ढे दोनों का प्रयोग करते हैं। इस आधार पर मैंने माँ बाप से ये अनुरोध किया था कि प्रिय भाई, प्रिय बहन, बचपन से अपने बच्चे को ये जाल दूर से देखकर समझने के लिए, वो गड्ढा दूर से देखकर समझने के लिए बुद्धि दीजिए, उसको ज्ञान दीजिए। आप कहेंगे कि आ, शास्त्री अंकल वो तो मनुष्य को अपने आप समझ होती है। जो व्यक्ति इस तरह की बातचीत करता है, एक बात स्पष्ट है कि उसमें अकल की कमी है। मनुष्य में यदि इस तरह से अपने आप बुद्धि होती, ज्ञान होता, माँ बाप उसको स्कूल क्यों भेजते? माँ बाप बचपन से उसको शिक्षा क्यों देते? माँ बाप बचपन से उसको ना और हाँ क्यों नहीं करते? यह करने की ज़रूरत क्या थी? स्कूल क्यों भेजते हैं? हाँ ना क्यों करते हैं? इसलिए कि किसी भी बच्चे में अपने आप बुद्धि नहीं होती है। इस बात को आज जो माँ बाप प्रभु का वचन सुन रहे हैं, वे इसको सुन के, समझ के गांठ बाँध लें कि आपका बच्चा कितना भी इंटेलिजेंट हो, भले और बुरे में भेद करने का अंतर वो अपने आप नहीं सीख पाता है। आपको सिखाना पड़ेगा। यह आपकी ज़िम्मेदारी है। नीति वचन में बार बार ये कहा गया है कि बालक को उस मार्ग की ट्रेनिंग दे। हिंदी में शिक्षा दे हो गया है, ट्रेनिंग के लिए कोई अच्छा सा शब्द नहीं मिला, इसलिए ट्रांसलेट करने वालों ने उस मार्ग की शिक्षा दे कहा है। प्रभु का वचन कहता है कि बालक को उस मार्ग की ट्रेनिंग दे जिस मार्ग पर उसको जाना है। शिक्षा देना और ट्रेनिंग देना दोनों में बहुत फ़र्क है, बहुत ज़्यादा फ़र्क है। कुछ माँ बाप अपने बच्चों के सामने सुबह से शा, शाम तक, रात तक लेक्चर देते रहते हैं। ये शिक्षा देना है। कुछ माँ बाप क्या करते हैं कि जब बच्चे को जीवन की मोटी मोटी बातें सिखा देते हैं तो उसके बाद बच्चे से पूछते हैं कि अब तुम बताओ कैसे करेंगे।
इसलिए नहीं कि बच्चे की इच्छा के अनुसार काम किया जाए, लेकिन इसलिए कि बच्चे को ट्रेनिंग दिया जाए। आज जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, मुझे पूरा यकीन है कि इसमें कई माँ-बाप ऐसे हैं जिन्होंने बच्चों को किचन में चाकू छुरा यूज करना सिखाया है। बचपन में मुझे अभी भी याद है, मम्मी को चाकू यूज करते देख कई बार मैंने हाथ में उठा के चीजों को काटने की कोशिश की और अपना हाथ काट लिया। लेकिन बाद में जब मम्मी को लगा कि ये मूर्ख आ, पता नहीं और क्या काट पीट दे, तो मम्मी ने फिर चाकू लेके उसका उपयोग कैसे करना है ये मुझे समझाया। ये है ट्रेनिंग और टीचिंग में फर्क। एक हमने देख लिया, सीख लिया, करने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरा, हमको कोई व्यक्ति क्रमबद्ध तरीके से सिखा रहा है। तो जिस तरह से हम अपने बच्चे को चाकू जैसा खतरनाक चीज कैसे उसका उपयोग करना है वो सिखाते हैं, उस बच्चे को जीवन का उपयोग, जीवन कैसे हैंडल करना, ये तो बहुत ज्यादा खतरनाक है। चाकू से यदि हाथ कट गया तो पट्टी बांधी जा सकती है, टांके लगाए जा सकते हैं, लेकिन यदि बच्चा अपने अज्ञान के कारण अपने जीवन की जो सबसे महत्वपूर्ण बातें हैं उन्हीं को काट दे तो ये बहुत केयरफुली माँ-बाप इस बात को सोचे। और इसलिए यहाँ जितने माँ-बाप हैं उनको पहले तो ये समझना चाहिए कि आप अपने बच्चे को आजकल तो तीन साल की उम्र में लोअर केजी में भेज देते हैं, वहां एक सौ शैतान उनके साथ होते हैं जो हर तरह से आपके बच्चे की जिंदगी बर्बाद करने की कोशिश करते हैं। मुझे अभी भी याद है, भाई रणजीत के या शास्त्री जगवीर जहाँ हैं ग्वालियर, वहां पे ही मैंने अपने बेटे को स्कूल भेजा था। उस समय मैं वहीं, वहीं ग्वालियर था, लोअर केजी में। और लोअर केजी में एक हफ्ते के बाद उसने आके बताया कि डैड, एक बच्चा है जो सीधे सीधे दूसरे बच्चों के पेट पर लात मारता है।
पिक्चरों का असर है। वो बच्चा होने के कारण वो नहीं जानता कि क्या करे। ऑफ कोर्स मैंने उसको सिखाया कि अपना बचाव कैसे करना है। उसको ये बताया कि हम जाकर दूसरे के साथ मारपीट नहीं करते हैं, लेकिन दूसरा यदि मारपीट के लिए आता है तो हमें अपना बचाव किस तरह से करना है, ये मैंने फिर अपने बच्चे को ट्रेनिंग दी। तीन चार बार उस लड़के ने जो है मेरे बेटे के पेट पे लात मारी। कई बच्चे बड़े अग्रेसिव परिवार से आते हैं, जहाँ सुबह से शाम मारपीट की ही बात होती है और इस कारण बच्चे ट्रेन हो जाते हैं दूसरे बच्चों को, बच्चों के साथ मारपीट करने में। उससे मैंने अपने बेटे को बचाया। लेकिन आपको क्या लगता है कि मेरे बेटे, बेटी या आपके बेटे, बेटी के जीवन में जो सबसे बड़ी समस्या आती है वो ये है कि उसके पेट पे कोई लात मार रहा है? नहीं, सबसे बड़ी समस्या यह है कि कोई उसके जीवन पर लात मार रहा है, कोई उसको उद्धार पाने से ही दूर ले जा रहा है। आप पूछेंगे कि ब्रदर कैसी बात कर रहे हैं, उद्धार पाने से कोई दूर ले जा सकता है? बिल्कुल ले जा सकता है। आपका बेटा या बेटी जब ये समझ लीजिए कि एक पांचवी छठी में आ जाए तो एक गैर मसीही मित्र, खासकर ऑपोजिट सेक्स का गैर मसीही मित्र उसको आकर्षित कर ले और दोनों में प्रेम हो जाए। इस तरह की बातें स्कूलों में होती है। और वो गैर मसीही मित्र आपके बेटे या बेटी को इतना मोह लेता है, इतना फंसा लेता है कि आपका बेटा या बेटी मसीही परिवार को छोड़कर उस व्यक्ति के पीछे चला जाता है, उससे शादी करके एक गैर मसीही परिवार बसा लेता है। मैं इस तरह के बहुत केस जानता हूँ। बहुत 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 कम केस है जहाँ पर वो मसीही बच्चा या बच्ची उससे बचकर वापस आ सका, जिसको एक नया जीवन मिल सका। अधिकतर लोग, अधिकतम लोग जब इस तरह के जाल में फंस जाते हैं तो वे हमेशा हमेशा परमेश्वर से दूर हो जाते हैं। आज भी ऐसे कई भाई बहन हैं, इवन मेरे हम उम्र कई भाई बहन हैं जिनके लिए रोज मैं शोक करता हूँ, इसलिए शोक करता हूँ, इसलिए विलाप करता हूँ। ये लोग उद्धार पाए हुए लोग थे।
मंडली में सक्रिय थे, बहुत अच्छा स्वभाव था, कहीं किसी एक जगह उनसे गलती हुई, एक गैर मसीही से मित्रता हुई, उस गैर मसीही ने इस बात को जाना कि ये लड़का या लड़की जो है इसका स्वभाव तो बहुत ही नोबल है, राजकीय स्वभाव है। परमेश्वर के बच्चों का जीवन दूसरे लोग देखते हैं तो उनको दिख जाता है कि बड़ा राजकीय स्वभाव है। वे लोग बहुत आसानी से समझ जाते हैं। हंडिया में चावल पक गया है कि उसके लिए हंडिया का हर चावल दबा के देखने की जरूरत नहीं है, एक या दो चावल। उसी तरह से वे लोग आपकी बातचीत सुनते ही समझ जाते हैं कि ये तो बड़ा नोबल राजकीय स्वभाव का लड़का है या लड़की है, और उसके बाद आपको फंसा लेते हैं। मैं यकीन दिलाना चाहता हूं कि आज सत्तर साल की उम्र में भी कई व्यक्तियों के बारे में मेरे दिल में बहुत ज्यादा दुख है। हर बार जब मैं उनके बारे में सोचता हूं तो दिल में एक नश्तर या कटार चुभ जाता है। born अगेन, उद्धार पाए हुए, बपतिस्मा पाए हुए, इतना ही नहीं, एक समर्पित व्यक्तित्व वाले लोग। लेकिन क्या हुआ, कहीं तो एक जगह उस जाल को उन्होंने नहीं पहचाना, जाल में फंस गए और उसके बाद हमेशा हमेशा के लिए परिवार से दू, दूर हो गए। मैं बात याद दिलाना चाहता हूं कि एक व्यक्ति जब वयस्क हो जाता है तो उसके बाद एक गैर मसीह से शादी कर ले तो उस व्यक्ति की इच्छा के बिना उसको पकड़ के लाया नहीं जा सकता। और मैंने देखा है कि सामान्यतया एक मसीही विश्वासी पुरुष एक बार एक गैर मसीही स्त्री से शादी कर लेता है तो उसका पूरा जीवन पश्चाताप से होकर गुजरता है, लेकिन वो वापस जा, नहीं जाता है। तमाम तरह की आ, पाबंदियां उसके सामने होती हैं, इंसल्ट होता है। उसी तरह से कोई मसीही बहन यदि एक गैर मसीह से शादी कर लेती है, हफ्ते महीने में पता चल जाता है कि अति भयानक गलती हो गई है, लेकिन वापस जाना अधिकतर लोगों के लिए असंभव होता है। वापस जाएंगे, लोग क्या कहेंगे, जिंदगी भर जो है लोग जो है उपहास करेंगे।
शायद शादी करने के लिए कोई व्यक्ति आगे नहीं आएगा, जिंदगी भर कुंवारी रहना पड़ेगा, पचास परेशानी। इसलिए कई बार क्या होता है कि इस तरह से जो लड़कियाँ फंस चुकी है वे उस जाल में, फंदे में, गड्ढे में ही रहना प्रेफर करती हैं और उसका परिणाम ये होता है कि उनका जीवन हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद हो जाता है। मैं इस तरह के बहुत लोगों को जानता हूँ, एक या दो नहीं, पचासों नहीं, पूरी जिंदगी, काफी लंबी जिंदगी हो गई, सैकड़ों लोगों को जानता हूँ जिन्होंने अपनी जिंदगी इस जाल में, इस गड्ढे में फंसकर बर्बाद कर दी है। लेकिन इसके लिए सबसे अधिक उत्तरदायी माँ बाप याद करना चाहता, याद दिलाना चाहता हूँ। मैं फिर से याद दिला दूँ, एक बच्चा यदि गड्ढे में गिर जाता है, जाल में फंस जाता है, तो उसने तो गलत किया, लेकिन इस बात को याद रखें कि उसके माँ-बाप ने भी बहुत गलती की है। और वो गलती ये है कि बच्चे को भले और बुरे के बीच में जो अंतर है वो नहीं सिखाया। दो, बच्चे के साथ आपस में कम्युनिकेशन नहीं रखा। ये भी मैं आपको बता चुका हूँ कि जो माँ-बाप हमेशा बच्चों के साथ खुला व्यवहार करते हैं, हर विषय पर खुलकर बोलते हैं, अनावश्यक डांट फटकार नहीं करते, ऐसे बच्चे हर चीज आकर माँ-बाप को बताते हैं। हर चीज, स्कूल में जो देखा, जो सुना, कॉलेज में जो देखा, जो सुना। यदि कोई लड़का या लड़की उनमें सीमा से अधिक दिलचस्पी लेता है तो वो बात घर पे आके बताता है। उसका परिणाम क्या है कि माँ-बाप उस बच्चे की मदद कर पाते हैं। लेकिन हम में से अधिकतर लोग इस तरह का एक, आ, एक माहौल अपने बच्चों को देने में पराजित हो गए हैं। आगे बढ़ने से पहले इसलिए ये सारी बातें मैं फिर से याद दिलाकर मैं अगले दो पद आपके सामने रखना चाहता हूँ, जिसमें पहला पद है या पहले पद है निर्गमन की पुस्तक तेईसवें अध्याय के बत्तीस और तैंतीस में, निर्गमन तेईस का बत्तीस और तैंतीस।
वहाँ हम पढ़ते हैं, तुम उनसे वाचा तुम ना तो उनसे वाचा बांधना, ना उनके देवताओं से, वे तुम्हारे देश में रहने ना पाएँ। ऐसा ना हो कि वे तुमसे मेरे विरुद्ध पाप करवाएँ, क्योंकि यदि तुम उनके देवताओं की उपासना करोगे तो ये तुम्हारे लिए फंदा बनेगा। ये आज्ञा परमेश्वर ने अपने बच्चों को तब दी थी जब उन्होंने कनान देश में प्रवेश किया था, या कनान देश में प्रवेश की तैयारी के रूप में परमेश्वर ने ये बातें बताई थी। जरा याद रखें, मैच्योर इस्राएली लोग, जो परिपक्व इस्राएली लोग हैं, यदि उनको इस तरह की बातें सिखानी पड़ी या सिखाना जरूरी था, तो हमारे बच्चे जो परिपक्व नहीं है उनको तो ये बात जरूर सिखाई जानी चाहिए कि बेटा बेटी, दुनिया में सबके समान मित्रवत व्यवहार रखो, सबके साथ मित्रवत व्यवहार रखो, लेकिन मित्रवत व्यवहार का मतलब ये नहीं है कि तुम उनकी भाषा बोलो, तुम उनकी आदतें सीखो और तुम जो है प्रभु पे जो विश्वास है उसको त्याग दो। याद रखें, जिन्होंने कनान देश में प्रवेश किया था उनमें बच्चे तो बहुत थे, लेकिन प्रभु का वचन जो दिया जा रहा है मुख्य रूप से वो एडल्ट्स को, बड़े लोगों को दिया जा रहा है, परिपक्व लोगों को दिया जा रहा है। तो परिपक्व लोगों को यदि ये बताना जरूरी है कि तुम जिस देश में हो उसके आसपास के गैर मसीहियों के साथ सीमा से ज्यादा घुल मिल जाओगे तो संभावना इस बात की है कि वे तुमको अपने जाल में फंसा लोगे और उस वे अपने जाल में फंसा देंगे तो उसके बाद क्या होगा? तुम परमेश्वर की आराधना छोड़कर उनके विग्रहों की आराधना में फंस जाओगे। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। एक्चुअली पुराने नियम में जो आ, लेव्य व्यवस्था, गिनती व्यवस्था विवरण से लेकर आ, एस्तेर तक की पुस्तकों का जब हम अध्ययन करते हैं तब हम देखते हैं कि बार बार ये बात देखते हैं कि परमेश्वर के बच्चे गैर मसीहियों के साथ अनावश्यक दोस्ती के कारण अपना जीवन उन्होंने बर्बाद कर दिया। इसके दो उदाहरण आज शाम को मैं बताना चाहता हूं। उसमें से एक है या, याकूब की पुत्री दीना।
याकूब की पुत्री दीना के बारे में प्रभु का वचन कहता है कि वो उस देश की लड़कियों से मिलने के लिए गई। देखिए, कनान दे आ, आ, ये बात मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि याकूब का परिवार ऑलरेडी काफी बड़ा परिवार था और इतने बड़े परिवार में कजिन्स, नाते रिश्तेदार, बंधु मित्र काफी थे। उन सबको छोड़कर उस देश की लड़कियों से वो मिलने के लिए गई। जब आप उस घटना को पढ़ते हैं तब एक बात स्पष्ट हो जाती है कि उसके मन में बड़ी जिज्ञासा थी कि ये लोग कौन है, क्या है, कैसा करते हैं, कैसा जीते हैं। और प्रभु का वचन कहता है कि वहाँ पर एक गैर मसीही जो आम, लीडर था या जमींदार था, उसका बेटा आकर इसको अपने घर ले गया। मतलब एक गैर मसीही ने आकर, एक जवान ने आकर उसको अपने घर जाने के लिए बुलाया, वो बड़े आराम से चली गई। उसको इतना भी समझ में नहीं आया कि ये क्यों ले जा रहा है, और उस इत, उसको इतना भी समझ में नहीं आया कि मैं जरा अपने माँ-बाप से पूछ लूँ, मैं घर छोड़कर, क्योंकि अगर अड़ोस पड़ोस के लोग तो नहीं थे, मैं अपना घर छोड़कर किसी और जगह किसी जवान के घर में जाऊँ, वो काहे को बुला रहा है, काहे को ले जा रहा है। उस लड़की को इतनी अकल नहीं थी क्या? वाकई में नहीं थी। उसके माँ-बाप ने उसको सही ट्रेनिंग नहीं दी थी। उसको तो तुरंत कहना चाहिए था मैं अपने माँ-बाप से पूछ लूँ, नहीं पूछा। ये बात मैं यहाँ जितने माँ-बाप हैं उनसे पूछना चाहता हूँ। हम अपने प्रतिदिन जो खबर पढ़ते हैं, ये सारी खबरें इन बातों को बताती है कि हमारे बच्चों को लोग पार्टी में ले जाते हैं, इधर ले जाते हैं, उधर ले जाते हैं और उनके जीवन को बर्बाद कर देते हैं। क्यों? इसलिए कि हमने अपने बच्चों को ट्रेनिंग नहीं दी है। दूसरी जो कहानी चरित्र कथा प्रभु के वचन से मैं याद दिलाना चाहता हूँ, वो सुलेमान की चरित्र कथा है। प्रभु का वचन कहता है कि उसने बहुत सारी गैर यहूदी अन्य जाति स्त्रियों से प्रेम किया, मतलब उनके प्रति उसके मन में मोह आया, और मोह आने के कारण क्या हुआ, उसने स्त्रियों की संख्या बढ़ा बढ़ा के बढ़ा बढ़ा के संख्या बहुत बड़ी कर ली।
बादशाह था, पैसे थे, लेकिन फाइनली क्या हुआ? उन स्त्रियों ने जिस परमेश्वर का दर्शन सुलेमान ने दो बार पाया था, उस परमेश्वर को छोड़कर उन स्त्रियों के देवी देवताओं के लिए मंदिर बनाकर विग्रहों की आराधना की, जबकि प्रभु का वचन कहता है कि मूर्ति पूजा ना करना। तो अभी हमने निर्गमन से जो भाग पढ़ा था, तुम उनसे वाचा, तुम ना तो उनसे वाचा बांधना, ना उनके देवताओं से। ऐसा ना हो कि वे तुमसे मेरे विरुद्ध पाप करवाएँ, यदि तुम उनके देवताओं की उपासना करो तो ये तुम्हारे लिए फंदा बनेगा। तो यदि सुलेमान जैसा अति महान, अति बुद्धिमान व्यक्ति जिसने परमेश्वर को मुखामुख देखा था, यदि वो फंस गया तो मेरे आपके बच्चे तो कहीं नहीं लगते। इस बात को मैं याद दिला दूँ, कहीं नहीं लगते। और इसलिए इन बच्चों को तो प्रतिदिन ये बात याद दिलानी है कि बेटा, बेटी, इस तरह का कोई काम मत करना कि किसी गैर मसीही के जाल में फंस जाओ, उसकी दोस्ती में, उसकी दोस्ती यारी में, उसकी कंपनी में। सबके साथ स्नेह भाव रखो, सबके साथ अच्छा सद्भाव रखो, कर्टसी रखो, लेकिन जो इंटीमेट दोस्ती है वो ऐसे लोगों से करो जो उद्धार पाए हुए हैं। कम से कम मसीही तो हों, उद्धार पाए हो तो सर्वोत्तम है। ये शिक्षा हम में से कितने लोगों लोगों ने अपने बच्चों को दी है? हमने अपने कितने, हम में से कितने लोगों ने अपने बच्चों को ट्रेनिंग दिया है कि बेटा स्कूल या कॉलेज में जो होता है वो आके हमसे बताओ, हमको बताओ, हमसे पूछो। ज्यादातर बच्चे कभी नहीं बताते। कारण, भारतीय परिवारों में बच्चों से ज्यादा माँ-बाप बिगड़े हुए हैं। इनमें से ज्यादातर लोगों को तो कभी बच्चे ही नहीं पैदा करने चाहिए थे। कारण क्या है? आपका बच्चा जो आपकी टीचिंग पर, शिक्षाओं पर आश्रित है, आपके मार्ग निर्देशन पर आश्रित है, वो जब आकर कोई बात बोलता है तो बच्चे को समझाने के बदले हम में से ज्यादातर लोग बच्चे को डांटते हैं। बहुत फर्क है समझाने में और डांटने में। जैसे मान लीजिए आपकी बेटी आकर कहती है कि मम्मी, आज स्कूल में एक पार्टी हुई थी, उसमें तमाम तरह के खेल खेले गए थे, जिसमें से एक खेल में एक लड़के ने आके एकदम से मुझे जो है आलिंगन कर लिया। मान लिया आपकी बेटी आकर आपको बताती है, आपका रिएक्शन क्या होगा? बहुत सारी माओं का रिएक्शन ही होगा, नालायक, परिवार का नाम डुबाएगी, एक गैर लड़के ने आके तुझसे आलिंगन कर लिया। परिणाम क्या होगा? स्कूलों में इस तरह की कोशिश जब और कोई करेगा, वो आके नहीं बताएगी। धीरे धीरे वो लोग उस लड़की को फंसा लेंगे, क्योंकि उनको भी ये बात, जो भेड़िया है उसको ये बात अच्छी तरह से समझ में आ जाती है कि फलानी लड़की विरोध करेगी या ना करेगी। एक अच्छी माँ, एक अच्छी पिता का दायित्व यह है कि जब आकर बोले तो उसको बताए कि बेटा, अच्छा हुआ कि तुमने मुझे बता दिया, आइंदा किसी भी खेल में, किसी भी कूद में, किसी भी पार्टी में या इस तरह की किसी भी चीज में जाओ तो हमेशा सतर्क रहना, क्योंकि आजकल के समाज में लड़के कोशिश करते हैं कि यदा कदा जाकर अपने साथ की लड़कियों के कंधे पे हाथ रखे, आलिंगन करे, हाथ पकड़े। आपकी बेटी हो सकता है ये पूछे कि आ, मम्मी उससे क्या नुकसान है? आपकी बच्ची को इतना फ्रीडम होना चाहिए कि वो आपसे पूछे, तब आप उसको बताइए कि बेटा ये जो हाथ पकड़ना है, कंधे पे हाथ रखना है, आलिंगन है, ये सब आगे की तैयारी है। उन सब के मन में सिर्फ एक इच्छा है, और वो इच्छा ये है कि तुम्हारा यौन शोषण किया जाए, तुम्हारा सेक्स एक्सप्लॉइटेशन किया जाए, और इस शोषण के लिए वो तुमसे पहले हाई करता है, उसके बाद बाय करता है, उसके बाद तुमसे लगातार बातचीत करता है, तुम्हारा हाथ पकड़ लेता है, कंधे पे हाथ रखता है, खेल खेल में ऐसे आलिंगन कर लेता है जैसे कि ये खेल का हिस्सा हो। लेकिन बेटा ये सब खेल का हिस्सा नहीं है, ये सब तुम्हारे शोषण के लिए उठाए गए कदम हैं। इसलिए आइंदा सतर्क रहना, और यदि कोई इस तरह से तुम्हारा हाथ पकड़े, पकड़ने मत देना, कंधे पे हाथ रखे, हाथ रखने मत देना, आलिंगन करने की कोशिश करे तो साफ-साफ बता देना कि नो, ये स्वीकार्य नहीं है।
मैं ये बात आपको जो बता रहा हूँ, ये मैं जिस इलाके में रहता हूँ वहाँ जब भी बाहर निकलता हूँ तो दर्जनों बार देखता हूँ। मैं एक यूनिवर्सिटी टाउन में रहता हूँ और यहाँ यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में हजारों विद्यार्थी रहते हैं और ये एक शहर के बाहर का इलाका है, घूमने फिरने के लिए बहुत जगह है और जवानों के लिए तमाम होटल हैं। शाम का समय यदि बाहर निकल लें तो आपको दर्जनों लड़के लड़कियाँ दिख जाएँगे जो गले में हाथ डाल के चल रहे हैं। उनके चलने से ही पता चलता है कि वे ना तो कजिन्स हैं, न ही उनकी उम्र इतनी है कि वे शादीशुदा हैं। सड़क पर खुलेआम हाथ पकड़ना, आलिंगन करना, एक दूसरे के साथ लिपट कर चलना, चिपट कर चलना, सब कुछ दिखता है। और अक्सर मैं सोचता हूँ कि बाप रे, किस तरह से भेड़िया अपना जाल फैला रहा है। उस लड़की को लगता है कि बाप, मेरे घर में कोई मुझसे प्यार नहीं करता है, मेरे पापा प्यार नहीं करते, मेरी मम्मी प्यार नहीं करती, मेरे भाई बहन प्यार नहीं करते, ये लड़का मुझसे कितना प्यार करता है। ये लड़कियाँ ये नहीं जानती कि ये लड़का किस चीज से प्यार करता है। जब एक बार तुम्हारा उपयोग करने का मौका मिल जाएगा, उसके बाद तुमको छोड़कर भाग जाएगा। ये रोज अखबारों में इस तरह की घटनाएँ हम देखते हैं। मैं स्वयं इस तरह की कई घटनाएँ जानता हूँ। माँ-बाप क्यों बच्चों को इन मामलों में सचेत नहीं करते? कितनी कितनी मसीही युवतियाँ हैं, ब्रदरन असेंबली की युवतियाँ हैं मेरे चारों तरफ, जिन्होंने गैर मसीहियों से शादी कर ली है और आज उनके जीवन में प्रभु की आराधना के लिए कोई आजादी नहीं है। अपने पति के जो भी उनके देवी देवता हैं या उनका जो भी धार्मिक सिस्टम है, उसमें पूरी तरह से वे लोग अब्जॉर्ब हो गए हैं। उस बच्ची की के अगली पीढ़ी का क्या होगा? हमेशा के लिए प्रभु से दूर हो जाएगी। प्रभु का वचन जो कहता है वो अच्छी तरह से समझकर बच्चों को समझाना जरूरी है। आज बच्चों से ज्यादा अपराधी माँ-बाप हैं, जो कभी भी बच्चों के साथ मित्रवत व्यवहार नहीं करते, खुलकर बात नहीं करते। बच्चे अपने जीवन की समस्याएँ अपने माँ-बाप से खुलकर नहीं बोल पाते, और यदि समस्या बोलते हैं तो समस्या का हल मिलने के बदले डांट फटकार मिलती है।
भाइयों बहनों, हम एक ऐसे युग में जी रहे हैं जहाँ जॉइंट फैमिलीज टूट गई हैं। जॉइंट फैमिली की विशेषता थी कि एक व्यक्ति आपसे नाराज है, आप दूसरे के पास चले जाएँगे, दूसरा नाराज है तो तीसरे के पास चले जाएँगे। हर जगह कजिन्स, आंट्स, अंकल्स वगैरह हैं। लेकिन आजकल तो छोटे-छोटे परिवार हैं। इन परिवारों में मैं फिर से याद दिला दूँ, अपने बच्चों के साथ मित्रवत व्यवहार कीजिए, अपने बच्चों के साथ हर विषय पर खुलकर बोलिए, बातचीत कीजिए। आपका बच्चा दिन भर स्कूल और कॉलेज में जो बातें हुई हैं वो आपसे खुलकर बोल सके, ऐसी, ऐसा माहौल पैदा कीजिए। और जब आपका बच्चा स्कूल या कॉलेज में हुई घटनाएँ आपको बताता है तब उसका विश्लेषण दीजिए, उसको डांटे फटकारे नहीं, उसका विश्लेषण कीजिए। अपने बच्चे को यह समझाइए कि वो अपना बचाव कैसे कर सकता है या कर सकती है। इससे संबंधित दो महत्वपूर्ण पद भजन एक में हमको मिलता है। भजन एक, एक और दो में हम इस तरह से पढ़ते हैं। भजन एक, एक और दो में, क्या ही धन्य है वह पुरुष जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता, ना पापियों के मार्ग में खड़ा होता, ना उपहास करने वालों की मंडली में बैठता है। वो यहोवा की व्यवस्था से प्रसन्न रहता और उसकी व्यवस्था पर रात दिन ध्यान करता है। इस पद के अर्थ को समझकर आपने अपने बच्चों को कभी समझाया है क्या? कभी ट्रेनिंग दी है क्या? दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलना है। आपका बच्चा जब आके आपको बताता है कि आपके साथी, आप उस बच्चे के साथी कोई बहुत ही दुष्ट काम करने जा रहे हैं, तो आप बच्चे को डांटे फटकारें, उसके बदले बच्चे को प्रभु के वचन में ले जाकर उसको बताइए कि क्या ही धन्य है वह पुरुष जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता। और मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, स्कूलों कॉलेजों में सैकड़ों काम ऐसे हैं बच्चे जो कि पूरी तरह से दुष्टों की युक्ति ही होती है। मुझे अभी भी याद है जब मैं बीएससी फर्स्ट ईयर में पढ़ता था, मैथ्स मेरा मुख्य विषय था। हमारे एक सर बहुत अच्छा क्लास लेते थे, लेकिन सिर्फ क्लास से मतलब रखते थे। बच्चों के साथ अनावश्यक हँसी तमाशा कुछ नहीं करते थे। बच्चे ऐसे टीचर्स को पसंद करते थे जो क्लास में कुछ चुटकुला सुनाए, हँसी मजाक करे।
फाइनली मेरे क्लास के जो इस तरह के जो दुष्ट लड़के हैं, उन्होंने डिसाइड किया कि सर के विरुद्ध शिकायत की जाए। उन्होंने बाकायदा सर के विरुद्ध झूठी शिकायतें बनाकर एक लेटर तैयार किया और क्लास में हम लोग 80 के करीब थे, उसमें से 50 या 60 लोग साइन करने के लिए तैयार हो गए, सबसे साइन करवाया। वो लेटर यदि प्रिंसिपल के पास पहुँच जाता तो ना तो ना केवल इस सर को क्लास से हटा दिया जाता, बल्कि एक अच्छे टीचर की रेप्यूटेशन खराब हो जाती। प्रभु ने मुझे बुद्धि दी, मुझसे साइन करने को कहा तो मैंने कहा कि एक काम करो कि आ, तुम सब लोग साइन कर दो, सबसे आखिर में मुझे दे देना। देवयोग से ऐसा ही हुआ, उन सब लोगों ने साइन किया और आखिर में एक दिन छुट्टी पे घर जाने वाले थे तो वो पत्र मुझे दे दिया। उसके बाद तीन चार दिन की छुट्टियाँ थी, मैंने वो पत्र घर ले जाके दबा दिया। छुट्टियों के बाद जब कॉलेज गया तो किसी को याद ही नहीं आया कि वो पत्र किसको दिया गया था, वो जो एप्लीकेशन है। परिणाम क्या हुआ, वो कभी प्रिंसिपल के पास नहीं पहुँचा, उस सर का नाम बुरा नहीं हुआ। इस तरह के पचासों काम स्कूलों में और कॉलेजों में होता है। इस एक घटना में तो वो लोग एक सर का नाम बुरा करने में लगे हुए थे, उसके अलावा आपस में भी एक दूसरे के साथ दूसरों को धोखा देने की कोशिशें होती हैं। आपके बच्चे को इतना फ्रीडम दीजिए और उसको इस तरह से ट्रेनिंग दीजिए कि वो इस तरह की घटनाएँ आके आपको बता सके, जिससे कि आप उसको बता सकें कि यह दुष्ट की युक्ति है बेटा और इससे किस तरह से बचना है। अगला स्टेटमेंट है, पापियों के मार्ग में जो खड़ा नहीं होता। पापियों के मार्ग में खड़े होने का क्या मतलब है? मतलब यह है कि जिनकी बातचीत सुबह से शाम तक सिर्फ पाप से भरी हुई बातें हैं, ऐसे लोगों के बीच में मत बैठा करो, वो तुमको बर्बाद कर देंगे। बच्चों को प्रोत्साहित कीजिए कि सहयोग से उन लोगों के द्वारा कही गई कोई बात कान में पड़ जाती है तो आकर माँ बाप को बताएँ। हर जगह इस तरह के लोग हैं और इसलिए पापियों के मार्ग में खड़े होने का मतलब है एक्सपोज होना, पापियों के साथ एक्सपोज होना। हम उनकी आदतें सीख लेते हैं, हम हमको फिर पाप कोई भारी चीज नहीं लगती है।
बच्चे को बताएँ, और बच्चा जब आकर आपसे खुल के बात करता है तब उसको समझाएँ। और जो उपहास करने वालों की मंडली में नहीं बैठता है, उपहास का मतलब सिर्फ जोक्स से नहीं है, उपहास का मतलब है जो व्यक्ति समाज में प्रभु ने जो कुछ रखा है उन चीजों का उपहास करता है, उन पे क्वेश्चन मार्क लगाता है। ऐसे लोगों के मंडली में बैठने से क्या होता है, क्या नुकसान है? नुकसान यह है कि हमारा दिमाग एक खाली पेपर के समान है, जो भी उसके ऊपर गिरता है वो उसके ऊपर हमेशा के लिए एक निशान छोड़ जाता है। आप में से कितने लोगों ने, कितने लोग एप्रन यूज करते हैं किचन में, खासकर सब्जी काटते समय? जिन लोगों ने कपड़े का एप्रन यूज किया है वे लोग जानते हैं कि जब सब्जी काटते हैं तो सब्जी का रस थोड़ा बहुत एप्रन पे गिरता है। कुछ समय के बाद क्या होता है, एप्रन को आप धो लें, लेकिन वो सब्जी का जो निशान है, स्टेन जिसे बोलते हैं, दाग धब्बे, वो कभी नहीं जाते हैं। मनुष्य मन ऐसा ही है। मनुष्य मन को जो बातें सुननी नहीं चाहिए, जो बातें बोलनी नहीं चाहिए, जो बातें सोचनी नहीं चाहिए, जब हम सुनते हैं, बोलते हैं, सोचते हैं, तो वो धीरे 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 हमारे मन के अंदर भले और बुरे के बीच में जो सीमाएँ हैं उन सीमाओं को तोड़ देता है। और एक बार जब सीमा टूट जाती है तब अच्छे से अच्छे घर का बच्चा, अच्छे से अच्छे घर की बच्ची, पूरी तरह से समर्पित विश्वासी युवा युवती, इवन बड़े लोग जो है वो बड़े आराम से पाप में फंस जाते हैं। और इस कारण ये माँ-बाप की जिम्मेदारी है कि बच्चों को दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलना, पापियों के मार्ग में नहीं खड़ा होना, उपहास करने वालों के मंडली में नहीं बैठना, और बैठेंगे तो उसका परिणाम क्या होगा ये समझाएँ। तो घूम फिर के फिर से बात वहीं आती है। यदि बच्चे को समझाना है तो उसके लिए जरूरी है कि बच्चा आपसे बात करे, और यदि बच्चा आपसे बात करे तो जरूरी है कि बच्चे के समान मित्रवत व्यवहार करें। भारतीय परिवारों में इस तरह के की बातें होती नहीं हैं।
मेरे दादाजी जब नब्बे साल की उम्र में जब उनकी मृत्यु हुई, तब मेरे पापा ने गवाही दी कि मैं अपने बाप के चेहरे पर पहली बार, आज पहली बार सीधे सीधे नज़र डाल पा रहा हूँ। कारण क्या था? मेरे दादाजी जो है, उनसे हर व्यक्ति डरता था। ऐसा डर उनका मन में था कि उनका कोई, उनके बच्चे जो उनके चेहरे पे नहीं देखते थे। मेरे साथ भी ऐसा ही था। चालीस साल की उम्र तक मैंने अपने फादर के चेहरे पे नहीं देखा, देख के बात नहीं की। किसी जमाने में जॉइंट परिवारों में ये सब हो, चल जाता था। क्यों? इसलिए कि फादर से आप बात नहीं कर पा रहे, लेकिन मम्मी है, मौसी है, बुआ है, चाचा है, चाची है, कजिन्स हैं। लेकिन आज के परिवारों में जहाँ एक पिता, एक माता, एक या दो बच्चे होते हैं, वहाँ ये नहीं चलेगा। इसलिए अपने बच्चों से बचपन से मित्रवत व्यवहार करें। मित्रवत व्यवहार का मतलब ये नहीं है कि बच्चे और बड़ों के बीच में कोई अंतर ना हो। अंतर तो होना चाहिए, बच्चे बच्चे हैं, बड़े बड़े हैं, लेकिन बच्चों के साथ इतने स्नेह के साथ व्यवहार करना है कि आप हर चीज़ अपने बच्चे को समझा सकें। हर चीज़। इतना खुला व्यवहार होना चाहिए कि बच्चा हर चीज़ आपसे बोल सकता है, आपसे पूछ सकता है। और बच्चों को इतनी वोकैबुलरी, शब्द भंडार दिया जाए कि हर विषय पर बोलने के लिए उसके पास सही शब्द हो। यदि आपकी बेटी आकर आपसे कहती है कि आज ये एक लड़के ने मुझसे गंदा काम किया, ये गंदा काम क्या है? तुमको छुआ क्या? आलिंगन किया क्या? चूमा चाटी की कोशिश की? अपनी बच्ची को, अपने बच्चे को इतनी वोकैबुलरी, शब्द भंडार दीजिए कि वो हर चीज़ को स्पष्टतया आपको बता सके। और जब स्पष्टतया बताता है तो इतना शब्द भंडार होना चाहिए कि आप उसको सही सही समझा सकें। इस तरह की तैयारी जब हम करेंगे तब हम अपने बच्चों को जाल से बचा पाएँगे। आज के क्लास को कंक्लूड करने के पहले एक चीज़ और मैं याद दिलाना चाहता हूँ। कल की तुलना में आज जिन जालों में बच्चों को फंसाया जाता है वे बहुत परिष्कृत हो गए हैं।
आजकल तो जो जाल आता है वो इतना परिष्कृत है कि आपको पता भी नहीं चलता कि ये जाल है। और धीरे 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 जिस तरह से चूहा खाने की जो वो जो खाने की चीज़ का स्मेल है उसके कारण पिटारे में घुसता चला जाता है, वैसे ही आजकल जो परिष्कृत जाल हैं, इन जालों में फंसना और अधिक आसान हो गया है। एक उदाहरण के साथ मैं आज का क्लास क्लोज करना चाहता हूँ। दो दिन पहले एक अज्ञात नंबर से मेरे पास एक व्हाट्सएप वीडियो कॉल आया। वीडियो कॉल वैसे भी मैं पसंद नहीं करता, और सीधे सीधे कोई अनजान व्यक्ति वीडियो कॉल लगा रहा है, मैंने अटेंड नहीं किया। उसने दो बार कॉल किया, मैंने अटेंड नहीं किया। इसके कुछ समय के बाद उसने व्हाट्सएप से मुझे एक हेलो भेजा। मैंने पूछा कि हेलो, आपका नाम क्या है, आप मुझे कैसे जानते हैं? उनका जवाब था, परसों हैदराबाद में एक कॉन्फ्रेंस में हम दोनों की मुलाकात हुई थी, अपन दोनों ने एक दूसरे से काफी बातचीत की थी, इसलिए मैंने आपको बुलाया है। प्रिय भाइयों और बहनों, मैंने जिंदगी में हैदराबाद कभी नहीं देखा है। हाँ, एक बार हमारी ट्रेन जो है एक एक्सीडेंट के कारण दिशा बदल कर जब चली गई थी, तब हैदराबाद शहर से होकर गुजरे थे। यह आज से चालीस साल पहले की बात है। उसके अलावा जीवन में मैंने कभी भी हैदराबाद का दर्शन नहीं किया है। और ये इन भाई का कहना है कि दो दिन पहले हैदराबाद में कॉन्फ्रेंस में हमने एक दूसरे से बातचीत की। इसका मर्म क्या है? क्यों उन्होंने मुझसे ऐसा कहा? सभी भाई और बहन इसके बारे में जरा सोचें। इसका जवाब अगले हफ्ते अपन चर्चा करेंगे, क्योंकि इस तरह के जालों में आपको और आपके बच्चों को फंसाया जा रहा है। इन बातों को समझने के लिए प्रभु मदद करे। मुझे एक प्रश्न मिला है, इसका उत्तर भी मैं अगले हफ्ते दे दूंगा।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें।
उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।